मैंने बनाया थोड़ा सा paneer क्योंकि मम्मी आज breakfast में बनाने वाली हैं paneer के पराठे। मम्मी अब स्टफिंग रेडी कर रही हैं। थोड़ा सा क्रम्बल किया है paneer को, उसमें ऐड किया है फ्रेशली चॉप्ड कोरिएंडर और थोड़ा सा उसमें डाल रहे हैं मम्मी प्याज। मम्मी ने तो काफ़ी मोटा सा इसको लंबा लंबा स्लाइस किया है। क्या करें, प्रोफेशनल है ना, तो वो तो इजीली बना लेंगी इससे भी पराठे। उसमें डाला है थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक। बस इसे थोड़ा सा हल्का सा मिक्स करेंगी और थोड़ा सा मतलब अच्छे से मिक्स करने के बाद उसमें ऐड करेंगी थोड़ा सा गरम मसाला, क्योंकि इसकी स्टफिंग जो है वो बहुत ज़्यादा स्पाइसी अच्छी नहीं लगती है, थोड़े से सटल फ्लेवर अच्छे लगते हैं। और यहाँ मैं बना रही हूँ चाय। टेस्टी सा paneer पराठा बनकर बिल्कुल रेडी है। मम्मी मेरी सच में बहुत ज़्यादा डिलीशियस पराठे बनाती हैं, मतलब कोई भी पराठा बनवाओ उनसे बहुत टेस्टी पराठे बनाती है मेरी मम्मी। और जो paneer पराठा होता है, जो मतलब उसकी स्टफिंग होती है, उसमें जो प्याज है वो मुझे तो थोड़ी सी ज़्यादा पसंद है, इसलिए मम्मी ने उसमें काफ़ी सारी प्याज ऐड करी थी। मतलब जितना paneer उतनी ही प्याज, बहुत अच्छा लगता है। आप लोग भी इस तरह से बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी लगेगा।
Morning everyone, welcome back to the channel. मैं बस अभी नहा कर आई हूँ और फेस पर जो भी मैं कुछ अप्लाई करती हूँ मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, वो सब कुछ अप्लाई किया है। और अब मैं जाऊँगी जूस बनाने के लिए। मैं कुछ वेजीज़ और कुछ फ्रूट्स को मिक्स करके जूस बनाती हूँ। और डेली नहीं, डेली बेसिस पर नहीं पीते हैं हम लोग ये जूस, मतलब सिर्फ मेरे लिए नहीं, सब लोग पीते हैं। और फ्रूट्स बहुत ज़्यादा नहीं, बस एक मैं फ्रूट उसमें ऐड करती हूँ, उसका टेस्ट थोड़ा सा ताकि अच्छा हो जाए, क्योंकि उसमें सारी वेजीज़ होती हैं तो मैं उसमें ऑरेंज जो है वो डालती हूँ तो उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा हो जाता है। डेली फ्रूट्स खाना अच्छा होता है, बट डेली जूस पीने से हमारी बॉडी के ऊपर थोड़ा सा एडवर्स इफेक्ट पड़ता है।
सो जूस के लिए मैंने यहाँ थोड़ी सी बीटरूट ली है, ऑरेंज, और ये है थोड़ी सी लौकी, और यहाँ लिया है गाजर। सबको मैंने थोड़ा सा स्लाइस कर लिया है। सी गाइस, ये होता है रीज़न जिसके लिए मना करते हैं डेली जूस पीना अच्छा नहीं होता है, क्योंकि इसमें सारा फाइबर जो जूसर होता है वो बिल्कुल अलग कर देता है और हमें सिर्फ लिक्विड मिलता है। तो इसलिए फ्रूट्स खाने चाहिए जिससे कि हमारी बॉडी में ये फाइबर जाए, जो हमारी बॉडी के लिए डेफिनेटली बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। वैसे तो मैं जिस दिन पराठा खाती हूँ breakfast में उस दिन मैं lunch नहीं करती, लेकिन मम्मी जिस दिन भी ये lunch बनाती हैं, मतलब साग, उस दिन lunch सबको करना होता है। तो ये है मेरा और मम्मी का lunch, साग और मक्का की रोटी, छाछ और मूली। इसमें सब कुछ है, बस एक चीज़ मिसिंग है जो मैंने आपको पहले कई बार दिखाया है, मम्मी की वो विनेगर वाली मिर्ची, बट विनेगर की होती है इसलिए मतलब हम नहीं खा सकते अभी उसे आयुर्वेदिक मेडिसिन की वजह से।
गज्जक लोगे कितने दो?
lunch के बाद हमने खाई है थोड़ी सी तिल और गुड़ की जो पंजीरी पिन्नी जो बनाई थी वो। और मैं ऊपर आई तो देखा शुभम यहाँ एक uncle हैं, वो पेड़ काट रहे हैं तो उन्हें मना कर रहे हैं, बट वो मानने नहीं वाले हैं। उन्हें पहले भी एक बार मना किया था। मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ बिल्कुल इतना ऊपर चढ़ के, मतलब ये हमारा फर्स्ट फ्लोर है, इसकी हाइट का मतलब उसकी सेम हाइट पर वो uncle चढ़े हुए हैं। इतना ऊपर चढ़ के इतनी एज में ये पेड़ काट रहे हैं। शुभम ने बस ऐसे कट करने के लिए मना किया था कि ऐसे मत कट करो, बट ये नहीं सुनने वाले बिल्कुल भी। पूरे डेयरिंग है uncle, कभी बैठ के कभी खड़े होके, बट काटेंगे ज़रूर। मज़ा आ रहा है इन्हें भी। शुभम को पूरा छेड़ रहे हैं, वो बोल रहे हैं हट जाओ मत काटो, पर नहीं मैं तो काटूंगा। <laughs>
आज dinner में मैं बना रही हूँ soya pulao. इसकी रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ अच्छे से डिटेल में पहले शेयर करी है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के एंड में प्रोवाइड करा दूँगी। आप जैसे ही वहाँ क्लिक करेंगे उस वीडियो पर पहुँच जाएंगे। यहाँ मैंने बनाया है कुकुम्बर और बूंदी का रायता। कोई भी पुलाव, बिरयानी, हर किसी चीज़ के साथ मुझे ये ज़रूर चाहिए। बहुत ज़्यादा यमी लगता है। जो भी पुलाव होते हैं उनका टेस्ट इससे बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है।
आ गई हूँ मैं रूम में और थोड़ा सा मैं हेयर ऑयल लेकर आई हूँ, ऑयलिंग करूँगी और उसके बाद सो जाऊँगी। अब मैं मिलूँगी आप लोगों से कल। इस vlog को अब मैं यहीं ख़त्म कर रही हूँ। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपना ढेर सारा ध्यान रखिए। चलिए bye bye, love you all, take care, bye.